C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है श्रिंखला स्रिजनात्मक लेखन दोस्तो इस श्रिंखला के अंतरगत आईए आज जानते हैं कैसे बनता है रेडियो नाटक दोस्तो नाटक की विधा बहुत ही पुरानी है नाटक नाटक की विधा बहुत ही पुरानी है नाटक की विधा बहुत ही पुरानी है नाटक की विधा बहुत ही पुरानी है नाटक विधा बहुत ही पुरानी है नाटक की विधा बहुत ही पुरानी है नाटक की विधा बहुत कितना ट्राफिक जैम था अच्छा गाड़ी खराब होने के बाद में ट्राफिक जैम भाना नंबर दो भी लग जिया साथ में कायर भी तो पंचर होता अकसर तुमारा पर आज तुम मेरे साथ ऐसे क्यों बेव कर रहे हो क्योंकि यही तो आज का कथानक है नाटक जो तुम हर रोज हर दिन हर पल करती हो कर कोई बात नि कोई बात दोस्तो नाटक की विधा बहुत ही पुरानी है नाटक मंचन बहुत पहले से ही होता आ रहा है हां उसके माध्यम यहने लोगों तक पहुचने का जरिया अलग हो सकता है आज से कुछ दशक पहले की बात करें तो एक जमाना ऐसा भी था जब ना टेलिविशन था ना कंप्यूटर सिनमा हॉल और थियटर भी बहुत कम थे तो ऐसे में घर बैठे मनोरंजन का सबसे सस्ता और सहजता से प्राप्त साधन था रेडियो रेडियो पर खबरे आती थी खेलों का आखोदे का हाल पर सारित होता था एफम चानल्स की तरह गीत संगीत की भरमार होती थी और तो और टीवी धारव आईकों और फिल्मों की कमी को पूरा करते थे रेडियो पर आने वाले नाटक तो दोस्तों आज हम बात करेंगे रेडियो नाटक के बारे में शौन मुझे बड़ा डर लग रहा है कितनो भयानक जंगल है डर तो मुझे भी लग रहा है राम अम्मा बाबू सब परिशान होंगे यह सब इस नालायक मुहन की वज़े से हुआ है जंगल चलते हैं मुझे एक छटा सा रास्ता मालूम है यह मुहन कहां रह गया अभी तो यहीं था मुहन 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 हम कभी घर नहीं पहुँच पाएंगे कुप करो मोहन अरे मोहन हो आ रहा हूं पैर में काटा चुप गया सा अरे कोई जीडिया थी हम लोगों की आवाजों से वो खुच डर गई थी एक नंबर के डर पोक हो तुम दोनों मुहन रास्ता भटका दिया अब बहादुरी दिखा रहा है अरे वा यह तो किसी फिल्म या सीरियल जैसा ही लग रहा था यही तो खासियत है रेडियो नाटक की और सबसे अच्छी बात तो यह थी अभी नए कि इसमें दृश्य ना होते हुए भी मुझे ऐसा लग रहा था जैसे सब मेरे सामने हैं यह तो एगदम सही बात कही तुमने बिल्कुल किसी फिल्म या सीरियल के जैसा ही है यह पर यह रेडियो नाटक लिखा किसे जाता है बहुत ही रोचक सवाल पूछा तुमने, अब बै, जैसे के तुमने भी इस अंच में सुना, रेडियो नाटक में भी किसी सिनमा या रंग मंच की तरह चरित्र होते हैं, करेक्ट? रेडियो संबाद प्रधान माध्यम है, इस बात का खास ध्यान रखा जाता है कि कौन किस से बात कर रहा है, इसलिए उस पात्र का नाम लेना जरूरी होता है, खास तौर पर उस अंच में जहां दो से ज्यादा पात्र हों, हाँ, जैसे अभी वाले नाटक में थे, राम, शाम, मोहन, आपस में एक दूसरे का नाम ले करें तो बात कर रहे थे, बिल्कुल सही का तुमने, बिल्कुल सही का, किसी उधारन से समझें तो, मालो हमारा चरित्र पार्क में है, और उसे बेंच पर बैठना है, ठीक है, तो कुछ देर उस बेंच पर बैठ जाओं, लेकिन बेंच पर बैठने की ध्वनी, आवास के जरिये ही तो रेडियो के नाटक में दिया जाता है, वो मैं करके बताता हूं, इसी लाइन को मैं दोबारा बोलता हूं, कितनी गर्मी है आज, पार्क में चलूं, और कुछ देर इस पर आराम से बैठ जाओं, मतलब ये सिर्फ एक्शन ना होकर किसी समवात का हिस्सा बनता है, जबकि किसी भी दृष्य मादे में ये सब तुम्हें बोलना नहीं पड़ता, बिल्कुल ठीक, दूसरी बाती है कि रेडियो नाटक, सिनमा और रंगमंच के नाटक लिखने में क के बीच का अंतर क्या होता है, अभिने, सबसे बड़ा अंतर तो ये है कि सिनमा और रंगमंच के नाटक में दृष्य होते हैं, जबकि रेडियो पूरी तरह से श्रवे माध्यम है, बिल्कुल सही का, दोस्तों, आपको सब कुछ समवादों और ध्वनी प्रभावों के माध सज्जा है और नहीं वस्त्र सज्जा, और नहीं अभिनेता, अभिनेत्रियों के आक्टिंग के फेशल एक्स्प्रेशन देखने को मिलते हैं, जिससे के देख के पता चल जाए कि खुशी का दृष्य है या पिर दुख का दृष्य है, ये तो बहुत मुश्किल होता होगा, देखो बई, अलग-अलग माध्यमों की अपनी-अपनी कुछ सीमाएं तो कुछ खासियत होती हैं, बाकी जब कुछ वैज़ा ही है, एक कहानी और कहानी का वही धाचा, शुरुवात, मध्य और अन्थ, बस ये सब होगा आवाज के माध्यम से, बिलकुल, अच्छा मान लो, स्टेज पे या सिनिमा में किसी एक पात्र जोग दूसरा पात्र गोली मारता है, तो उसको जब गोली लगती है, गोली लगने के बाद में वो घायल हुआ, उस व्यक्ति की मृट्थी हुई, तो वो दिखाई देता है, लेकिन रेडियो पर तो दिखाई नहीं देता है, तो तुम मुझे गोली मारो ठिश कर राओ अरे वाँ अभिने तुमने तो वागई बड़ा अच्छा अभिने किया मतलब मैं वागई अभिने के माध्यम से ये प्रेशित कर पाया कि मैं मर गया तो ये रेडियो की जो नाटक की जो विधा है इस विधा में अक्टर को यानि जो खलाकार है उसे पारंगत होना बहुत जिरूरी है अच्छा एक और इसमें एक हम उदारन अपने सुनने वालों के सामने प्रस्तूत करना चालते है आम तोर पे मालो के रंग मज पे या सिनमा में चाय पी जाती है तो एक कप प्लेट दिखाई देता है और पीने वाला उसे पीते भी दिखाई देता है बिलकुर पर रेडियो पे ना तो कप दिखाई देता है ना प्लेट दिखाई देती है दो उस सीन को किस तरह से ये संपरेशित किया जाएगा ध्वनी के माध्यम से कि भई चाय पी जा रही है बताओ पी के बताओ भई चाय की शौकिन तो मैं हूँ नहीं अच्छा तो ये भी काम मुझे ही करना पड़ेगा देखिए अच्छा वानी एक कप चाय तो दो येलो चाय क्या खुच्बू है बापरे बहुत गरम चाय है अच्छा एक में हाँ फूक मार के पीता हूँ वाँ बिलकुल ऐसा लगा कि तुम सामने बैठ कर चाय पी रहे हूँ पर अभी नए ये भी तो यहां बताना ज़रूरी होगा कि कौन सी कहानी रेडियो के लिए है और कौन सी नहीं मतलब अगर हम बात करें कि रेडियो के लिए कौन सी कहानी अच्छी है तो वो कौन सी होगी यह तुमने बड़ी ही अच्छी वाद पूछिए देखो हमें ध्यान रखना चाहिए कि कहानी ऐसी ना हो जो पूरी तरह से आक्षन पर निर्भर हो अच्छा मान दो अभिने कि कहानी का पूरा आधार पीछा करना हो अपराधी भाग रहा है पुलिस उसका पीछा कर रही है अब इस सीन को हम फिल्म में तो बखुवे दिखा सकते हैं लेकिन रेडियो पर कैसे दिखाएंगे हाँ मुश्किल जरूर होते हैं लेकिन असंभव नहीं होते हैं जरूरत होती है एक ऐसे कलाकार की जो कि अपने परिवेश को बहुत अच्छे से जिसने अब्जर्व किया हो आसपास किस तरह कि उसके पास में चीजे हैं जिनका वो इस्तिमाल कर सकता है हाँ ये उतना खुबसूरत नहीं हो सकता है जितना कि एक फिल्म में होता है जिसमें कि शायद को 35 मंजिल उपर से कूदता है तो वो दिखाई देता है 35 मंजिल उपर से नीचे कूद रहा है लेकिन यहां साउंड से वो एफेक्ट क्रियेट किया जाता है बिल्कुल अभीने तुमने ये तो बता है कि कौन सी अच्छी कहानी होनी चाहिए रेडियो के लिए लेकिन ये भी तो होना चाहिए कि रेडियो नाटक की अवधी कितनी हो को सुनने के लिए मनुष्य की एकागरता की अवधी जो है वो 15 से 30 मिनिट होती इससे ज़ादा नहीं होती और दूसरा सिनिमा या रंगबंच के नाठक के लिए दर्शक को अपने घरों से बाहर निकल कर किसी सारवजनिक स्थान पर जाना होता है मतलब वो एक प्रियास करते हैं एक समुह में बैठ कर नाठक को या फिर सिनिमा को देखते हैं अंग्रेजी में इन्हें कहा जाता है captive audience यानि एक स्थान पर कैद किये गए दर्शक और रेडियो या टीवी देखने के लिए उन्हें कहीं जाना नहीं पड़ता वो आसानी से अपने घर में सुन्या देख सकते हैं गर पर बैटकर रेडियो सुनने वाला श्रोता मन उचटते ही किसी और स्टेशन के लिए सुए गुमा सकता है या उसका ध्यान कहीं और भी बटक सकता है ना यह लो अभी तुम्हारा ध्यान बटका आ गया तुम्हारा फोन उठाओ उठाओ इसी लिए हमें नाटक की अवधी छोटी ही रखनी चाहिए अगर रेडियो नाटक की कहानी ही लंबी है तो बताओ ऐसे में क्या करना चाहिए तो फिर ऐसे में उसे एक धारवाहिक के रूप में पेश किया जा सकता है जिसकी हर कड़ी 15 मिनिट, 30 मिनिट, 45 मिनिट या फिर 60 मिनिट हो सकती है बिल्कुल सही का इसमें मैं एक बात और जोड़ना चाहूँगा अगर रेडियो नाटक के शोटाच छोटे-छोटे बच्चे हैं तो उनकी एक कागरता की अवधी बहुत ही कम होती है मानलो 5 से 10 मिनिट तक हो सकती है मेरा मतलब है रेडियो नाटक अपने लक्ष समूह को ध्यान में रख कर बनाना चाहिए बिल्कुल एक और एहम प्रश्न है वो क्या? वो यह कि रेडियो नाटक की अवधी यदी सीमित है तो क्या पात्रों की संख्या भी सीमित हो जाएगी? भाई मुझे तो लगता है कि बिल्कुल हो जाएगी श्रोता सिर्फ आवाज के सहारे चरित्रों को याद रखते हैं अगर रेडियो नाटक में जादा किरदार होंगे तो उनके साथ एक रिष्टा बनाए रखने में श्रोता को दिक्कत नहीं होगी फिर भी हम एक नाटक में बताओ कितने चरित्र रख सकते हैं? अगर संख्या के हिसाब से बात करनी है तो मान लो 15 मिनट की अवधी के लिए पात्रों की संख्या 5 या 6 हो सकती है और 30 से 40 मिनट की अवधी के लिए 8 से 12 पात्र अगर एक घंटे या उससे अधिक की अवधी का रेडियो नाटक लिखना पड़े तो तो उसमें 15 से 20 भूमिकाएं गड़ी जा सकती है ये तो रेडियो नाटक लिखने वाले पर निर्भर करता है कि उसे कितने पात्र चाहिए मतलब कहने का ये हुआ कि ये संख्याएं कम या ज्यादा की जा सकती है बिलकुल ये सिर्फ एक अंदाजा मात्र है और हाँ इन संख्याओं में छोटे मोटे किर्दारों की गिंती नहीं की जाती मतलब जैसे फेरी वाले की आवाज आच्चाए लिले चाए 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 या फिर पोस्ट मैन का संबाद पोस्ट मैन पोस्ट मैन या फिर न्यायाले में जच का सिर्फ order, order कहना फिल्कुल सही समझा तुमने तो शोता हो अभी आपने सुना रेडियो नाटक के लिए कहानी सिर्फ घटना प्रधान ना हो उसकी अवधी बहुत ज्यादा ना हो और पात्रों की संख्या सीमित हो तो ज्यादा अच्छा है तो अब देर किस बात की? आप भी लिखी डालिए कोई अच्छा सा रेडियो नाटक चलिए आपने कहा है तो शुरुवात कर देते तो दोस्तों आज आपने जाना कैसे बनता है रेडियो नाटक ये कारेक्रम कक्षा 11 और 12 के लिए हिंदी की पाठे पुस्तक अभिव्यक्ति और माध्यम के एक पाठ पर आधारित है ध्वन्यंकन शानु मुक्सीम कलाकार बावला कोचर और ममता मलकानी आभार अजी थोरू निर्माण, निर्देशन तथा ध्वनी संपादन, विमलेश चोधरी तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत